आज की इस एपिसोड में हम डिस्कस करने वाले हैं विप्रो स्टॉक के बारे में। इस स्टॉक के चार्ट को डिस्कस करें इससे पहले देखेंगे कि अमेरिकन मार्केट में लिस्टेड विप्रो स्टॉक में लास्ट ट्रेडिंग सेशन में नियर अराउंड थ्री परसेंट का डाउन ट्रेंड दिखा, जिसका सबसे बड़ा दो न्यूज दिखा। पहला तो इकोनॉमी डाटा और जॉब डाटा के जो बिलो द एक्सपेक्टेशन आने के बाद ये ट्रेंड दिखे, जहां काफी सारा सेलिंग देखने को मिला। और उसके बाद देखें इस स्टॉक में तो क्वार्टरली रिजल्ट आने हैं और क्वार्टरली रिजल्ट में जो एक्सपेक्टेशन है ग्रोथ रेवेन्यू में तो डबल डिजिट होते हुए दिख सकता है, जो कि एक्सपेक्टेड है, लेकिन मार्जिन प्रेशर अगेन जो है इस ओवरऑल IT sector में दिख सकता है। और ये मार्जिन प्रेशर के कारण ही हमने लास्ट टाइम इस प्रकार का डाउन ट्रेंड IT stocks में देखे थे। इस समय इसके चार्ट को देखें तो अगर वीकली टाइम फ्रेम में देखेंगे तो लगभग सभी IT stock double bottom pattern formation बनाते हुए दिख रहा है। इस समय वन मोर टाइम ये स्टॉक 390 नियर प्राइस तक को टच कर सकता है। तो जो जो इन्वेस्टर है वो बिल्कुल पैनिक सेलिंग नहीं करेंगे। हर डाउन ट्रेंड एक बाइंग अपॉर्चुनिटी है। ऑलरेडी सभी IT stock more than 30 to 50 percent तक करेक्ट हो चुके हैं। इस समय मेरा पर्सनली मानना रहेगा कि जो ट्रेडर हैं उनको अगर इंट्राडे बेसिस पे 406 के नीचे टाइम मिलता है तो एक one is to two, one is to three के रेशियो में 398, 395 तक के लेवल्स ले सकते हैं। लेकिन इन्वेस्टर बिल्कुल गलत, ऐसी गलती नहीं करना है। मोर देन 700 तक के लेवल इस स्टॉक में within maximum six month to one year के ड्यूरेशन में अगेन दिख सकता है। शॉर्ट टर्म ट्रेडर इस समय IT stocks को इग्नोर करें। ऑटो और एफएमसीजी और साथ में फार्मा स्टॉक में एक नया पोजीशन लिया जा सकता है।